तो नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कि Dermatologist kaise bane. आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी, तो वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए। आपको आपकी पढ़ाई से लेकर Dermatologist बनने तक का पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। तो आए दोस्तों, एक एक करके जानते हैं कि Dermatologist kaise bane. इसके लिए आपको क्या क्या पढ़ाई करनी होगी, कौन सा कोर्स करना होगा या आपके कौन से सब्जेक्ट से पढ़ाई करनी होगी। तो दोस्तों, हम आपको एक एक करके सभी जानकारी अपने वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। इसमें आपको यह भी जानकारी होनी चाहिए कि आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, शारीरिक योग्यता क्या होनी चाहिए या किस तरह से आप एक Dermatologist बन सकते हैं। दोस्तों, आपको यही सब जानकारी लेकर हम अपनी वीडियो में आए हैं। हम आपको एक एक करके सभी पॉइंट पे जानकारी देंगे। हम आपको एक एक करके सभी जानकारी एक माध्यम से देने जा रहे हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगे तो comment करके ज़रूर बताइएगा। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि Dermatologist क्या होते हैं, किसे बोलते हैं Dermatologist. दोस्तों, बहुत से लोगों को पता नहीं होता कि Dermatologist कौन होते हैं या ये कैसे बने जाते हैं। यदि इसीलिए हम आपके लिए अपनी वीडियो में लेकर आए हैं कि एक Dermatologist बनने के लिए आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना होगा। अगर दोस्तों आप भी Dermatologist बनना चाहते हैं तो आइए हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहिए। अब हम आपको लेकर चलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाएगी। और दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को आखिरी तक देखते रहेंगे आपको एक एक करके सभी पॉइंट समझ में आएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए ताकि आपको जानकारी भी पूरी हो। हम आपको अब लेकर चलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट पॉइंट की तरफ और जानते हैं कि Dermatologist कौन होते हैं या कैसे बनते हैं। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। ये चलिए दोस्तों, जानते हैं Dermatologist kaise bane. आधुनिक युग में इस समय में हर कोई अपनी सुंदरता के बारे में जागरूक है। एक छोटी सी त्वचा की समस्या ने लोगों को परेशान कर दिया है और यही कारण है कि जब त्वचा विज्ञान लोगों को एक करियर के दायरा बढ़ाता जा रहा है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि Dermatologist kaise bane, इसमें करियर ऑप्शन के बारे में जानकारी दे रहे हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि Dermatologist बनने के लिए क्या करना होगा। क्या आपको स्किन, बाल और नाखून के रोगों में जानने, पढ़ने, निदान जैसे में कामों में रुचि है? तो दोस्तों, यह करियर आपकी फील्ड में आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। आज के समय में लोगों के बाल और नाखून में कई तरह के समस्या सामने आ रही हैं। त्वचा विशेषज्ञ एवं चिकित्सा विशेषज्ञ हैं जिसे आपको अपनी त्वचा के साथ कोई महत्वपूर्ण समस्या होने पर परामर्श करता है।
त्वचा विज्ञान वह विज्ञान है जो त्वचा, बाल और नाखूनों के रोगों के निदान और उपचार से संबंधित है। लगातार तकनीक विकसित हो रही है जो कि इनके संबंधित रोगों को इलाज में कारगर साबित हो रहा है। तो दोस्तों, आपको यह तो हमने बता ही दिया है कि Dermatologist किसे कहते हैं या Dermatologist आप कैसे बन सकते हैं, इनसे रिलेटेड क्या-क्या कार्य होते हैं, यह सभी जानकारी हमने इस पॉइंट में आपको दे दी है। ऐसे ही आगे की जानकारी जानने के लिए आप वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए। अब हम आपको लेकर चलते हैं अपने वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ और जानते हैं कि Dermatologist बनने के लिए और क्या-क्या करना होता है। तो आइए चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये चलिए दोस्तों जानते हैं कि एक Dermatologist कौन होते हैं। एक त्वचा विशेषज्ञ एक डॉक्टर होता है। दोस्तों Dermatologist kaise bane? जो त्वचा यानी स्किन, बालों और नाखूनों से संबंधित स्थितियों में माहिर होता है। एक त्वचा विशेषज्ञ सैकड़ों से अधिक स्थितियों को पहचान और उपचार कर सकता है। इन स्थितियों में एक्जिमा, सोराइसिस और त्वचा कैंसर सहित कई अन्य शामिल हैं। What is dermatology? क्या है डर्मेटोलॉजी? आज के समय में हर कोई अपने हेल्थ को लेकर जागरूक है। अगर आप एक स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको Dermatologist की पढ़ाई करनी होगी। त्वचा विज्ञान अध्ययन, शोध और सामान्य और विकारों, रोगों, कैंसर, कॉस्मेटिक और त्वचा की उम्र उम्र बढ़ने की स्थिति, वसा, बाल, नाखून और जनन झिल्ली और विभिन्न जांचों द्वारा इनका प्रबंध के अलावा थेरेपी जिसमें डायमेट्रोहिस्टोपैथोलॉजी और आपको बता दें सामयिक और प्रणालीगत दवाइयाँ मिलती हैं। तो दोस्तों आपको हमने इसके बारे में बहुत सी जानकारी अपने पॉइंट के माध्यम से दी है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप comment करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही जानकारी जानने के लिए वीडियो के आखिरी तक बने रहिए। हम आपको एक एक करके सभी जानकारी अपने पॉइंट में देने जा रहे हैं। हम आपको बताएंगे कि Dermatologist के और कौन-कौन से कार्य होते हैं, किस तरह से आप Dermatologist बन सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यह सभी पॉइंट को जानने के लिए आप हमारी वीडियो से जुड़े रहिए। आइए अब हम आपको लेकर चलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट पॉइंट की तरफ और जानते हैं कि एक Dermatologist बनने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा। तो दोस्तों अगर आप भी Dermatologist के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो से आखिरी तक जुड़े रहिए। तो आइए अब मैं आपको लेकर चलती हूँ हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ और जानते हैं कि Dermatologist के क्या-क्या कार्य होते हैं। तो चलिए जानते हैं जानकारी को। तो आइए चलिए दोस्तों जानते हैं कि त्वचा विज्ञान यानी Dermatologist बनने के लिए आपको क्या करना होगा। इत्यादि कंपटीशन मेडिकल फील्ड में एक में गिना जाता है।
इस क्षेत्र में कई वर्षों की शिक्षा और परीक्षण की आवश्यकता होती है। इस फील्ड में जाने के लिए आपको पी सी बी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ ट्वेल्थ पास करने के बाद आप bachelor of medicine, bachelor of surgery M B B S course के लिए पात्र हैं। एम बी बी एस के बाद आप त्वचा विज्ञान में मास्टर डिग्री प्रोग्राम और doctor of medicine M D कर सकते हैं। Admission process of dermatologist course. Dermatologist के लिए आपको क्या करना होगा? फील्ड में जाने के लिए एक इच्छुक कैंडिडेट को राष्ट्रीय पात्रता या सह प्रवेश परीक्षा नेट के माध्यम से M B B S course में प्रवेश ले सकते हैं। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था एम्स के प्रवेश के लिए कैंडिडेट को सालाना एम्स की परीक्षा देनी होती है। अन्य विश्वविद्यालय संस्थान प्रवेश प्रदान करने के लिए स्वयं की मेडिकल प्रवेश परीक्षा भी आयोजित करते हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि हर कॉलेज संस्थान में एडमिशन प्रक्रिया बदलती रहती है। तो आइए दोस्तों, आपको बहुत सी जानकारी हमने इस पॉइंट में दे दी है, आपको इसके बारे में बहुत सी जानकारी मिल गई होगी। आइए ऐसे ही जानकारी जानने के लिए अब आपको लेकर चलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ और जानते हैं Dermatologist बनने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा। तो चलते हैं दोस्तों हमारी वीडियो के नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। आइए चलिए दोस्तों जानते हैं करियर स्कोप एंड Dermatologist बनने के लिए आपका क्या करना होगा। इसमें करियर बनाने के लिए आपको दुनिया भर में त्वचा की बढ़ती समस्याओं के कारण आगे आने वाले समय में Dermatologist की मांग बढ़ेगी। Dermatologist के लिए बहुत सारे रोजगार के अवसर उपलब्ध हैं। Dermatologist के लिए एक प्रतिष्ठित अस्पताल में Dermatologist विभाग में काम कर सकता है। Dermatologist सरकार और प्राइवेट दोनों अस्पतालों में नौकरी कर सकते हैं। इसके पास ही आपके शिक्षण और विकल्प भी चुन सकते हैं और विदेशी में नौकरी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको वहां पर अच्छा पैकेज मिल सकता है। सैलरी, एक Dermatologist को वेतन कितना दिया जाता है? तो आइए दोस्तों, इतने पॉइंट जानने के बाद आपके मन में भी यह सवाल ज़रूर आया होगा कि इनको सैलरी कितनी दी जाती है। तो आइए दोस्तों, अब हम आपको यह भी बताने जा रहे हैं कि Dermatologist को कितना वेतन दिया जाता है। Dermatologist सबसे अधिक भुगतान वाली मेडिकल स्पेशलिस्ट शुमार है। एक Dermatologist को सफलतापूर्वक कोर्स कर चुके प्रोफेशनल का एक अच्छा सैलरी पैकेज मिल सकता है। Dermatologist का अनुभव संस्थान और काम के आधार पर एक अच्छा सैलरी पैकेज कमाते हैं। भारत में एक सैलरी पैकेज का औसत वेतन छः लाख का सालाना पैकेज है।
इस प्रोफेशन के अनुभव बहुत मायने रखते हैं। जैसे जैसे आपका अनुभव बढ़ता है, यह आपके वेतन में भी बढ़ोतरी होती है। खासकर किसी बड़े संस्थान में या फिर सरकारी अस्पताल में वेतन सरकार द्वारा तय किए जाते हैं। तो दोस्तों, Dermatologist में दिए जाने वाले सैलरी पैकेज कई फैक्टर जैसे नौकरी, अनुभव, कार्य कौशल, योग्यता, कार्य क्षेत्र और कई अन्य फैक्टरों पर निर्भर होते हैं। खास बात यह है कि Dermatologist खुद को क्लिनिक भी शुरुआत कर सकते हैं, जिससे यह ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर comment ज़रूर करें और comment करके ज़रूर बताइएगा। हमारी वीडियो को अपनी सोशल मीडिया पे भी शेयर कर सकते हैं। वीडियो को लेकर कोई सवाल है तो आप comment करके ज़रूर पूछिए। दोस्तों, thank you watching for video.